हेलो दोस्तों, आज आप लोगों ने Economics का एग्ज़ाम दिया है और Economics का एग्ज़ाम का स्टैंडर्ड थोड़ा बदल दिया गया है। बहुत ही है ना दुखदाई खबर है स्टूडेंट्स के लिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स परेशान रहते हैं। तो ये हमारे पास देखिए उसका एग्ज़ाम का क्वेश्चन दिख रहा है और एग्ज़ाम का पैटर्न तो ठीक है बट क्वेश्चन का स्टैंडर्ड थोड़ा बदला है। तो आप लोगों को ये एग्ज़ाम जैसे है उसी हिसाब से आगे के भी एग्ज़ाम का प्रिपरेशन करना होगा, क्योंकि जैसे आसान क्वेश्चन पूछा जाता था जो मॉडल क्वेश्चन पेपर में देता था उससे थोड़ा सा स्टैंडर्ड चेंज किया गया। तो इसको हम लोग थोड़ा सा मेहनत करके सबसे पहले इसका हम लोग एमसीक्यू करके देख लेते हैं। तो एमसीक्यू मिला लीजिए आप लोग। और सब्जेक्टिव का क्वेश्चन जो है वो बहुत सारा जो हम लोग अभी लाइव क्लास में देखे थे तो बहुत सारा क्वेश्चन सब्जेक्टिव को मैच किया है। ऑब्जेक्टिव का थोड़ा सा स्टैंडर्ड हाई था, कुछ कुछ क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड हाई है, सारे का स्टैंडर्ड हाई नहीं है। तो हम लोग आंसर करते चले जाते हैं और एक एक करके देखते चले जाइएगा। सबसे पहले फर्स्ट नंबर का और मिला लीजिए, देखिए कितना मार्क्स आपका है। और मैं फिर से सारे बच्चों को रिपीट कर दूँ कि चूँकि इसके बाद अकाउंट्स का एग्जाम है सोलह तारीख को, तो लगातार अकाउंट्स के लिए हम लोग लाइव सेशन रात में लेंगे सात से नौ, सात से नौ लगातार लाइव सेशन लेंगे जो कि कल से स्टार्ट हो जाएगा। संडे से हम लोग स्टार्ट कर देंगे सात से नौ। वहाँ चैप्टर बाय चैप्टर प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि सिर्फ सेलेक्टेड पढ़ने से काम नहीं चलेगा। जब तक आप पूरा चैप्टर नहीं पढ़ते हैं, कोई टॉपिक को टच नहीं करते हैं, वहाँ दिक्कत में फंस सकते हैं। तो लाइव क्लास चलेगा COMMERCE WORLD HAZARIBAGH के चैनल पर, यूट्यूब चैनल पे। साथ ही साथ आपको ऑनलाइन टेस्ट भी फ्री में मिल जाएगा, वहाँ पे आप ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं। और मेरे लाइव क्लास की जानकारी के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल है COMMERCE WORLD HAZARIBAGH के नाम से, उसमें लगभग एक अठारह सौ उन्नीस सौ लोग जुड़े हुए हैं। तो उसी में आप जुड़ जाइएगा तो लाइव की जानकारी वहीं पे मिल जाएगी आपको, वहाँ से भी आप लाइव की जानकारी ले सकते हैं। वैसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया रहता है, वहाँ से भी आप जुड़ सकते हैं और लाइव का आनंद ले सकते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन जो आप लोगों का पूछा है फटाफट आंसर मिला लीजिए, ज़्यादा समय आज लेंगे नहीं क्योंकि आप लोग थके हुए हैं कल से पढ़ पढ़ के। फर्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था उसका आंसर सही है डी। पहले क्वेश्चन का आंसर सही है डी, जहाँ लिखा है which of the following is studied under micro economics. तो ये मैक्रो के अंदर पढ़ते हैं, ये भी मैक्रो, ये भी मैक्रो, ये अकेला है जो माइक्रो के अंदर पढ़ते हैं। तो पहला का ऑप्शन डी सही है, ये तो वही हिंदी में आ गया। Question number two, question number two ये कह रहा है number two, the rate of change in the total utility relative to quantity change, मतलब total utility change, quantity change होने के कारण अगर टोटल यूटिलिटी में जो चेंज आता है, चेंज मतलब डेल्टा ना हम लोग बताएँ, तो जो चेंज आता है उसको हम लोग बोलते हैं मार्जिनल यूटिलिटी। इस एम, एम यू बराबर क्या बताए थे, delta T U, total utility में change by delta U unit change. बोलता है कि क्वांटिटी में जो चेंज होता है उसके कारण टोटल यूटिलिटी में चेंज, चेंज होता है, उसको हम लोग मार्जिनल यूटिलिटी बोलते हैं। तो सेकेंड का भी क्या हो गया, डी हो गया। सेकेंड का भी आंसर क्या हो गया, डी हो गया। थर्ड का आंसर क्या होगा, तो थर्ड में बोलता है कि इसमें से कौन सा सही है, इसमें से कौन सा सही है। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि which of the following statement related to indifference curve analysis are correct. तो इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस से क्या करेक्ट है, तो चार ऑप्शन दिया और नीचे लिखा है वन टू सही है, टू और थ्री सही है, वन टू थ्री सही है, वन थ्री फोर सही। तो याद रखिएगा ये इंडिफरेंस कर्व से रिलेटेड ये फर्स्ट और सेकंड और थर्ड तीनों सही है, ये सही नहीं है। ये कभी-कभी होता है, इस पूरा मतलब ऐसा नहीं नहीं होता, ये कभी-कभी होता है। तो ये कभी-कभी होने वाले को हम सही नहीं मान सकते हैं, तो इसका ऑप्शन सी होगा। थर्ड का ऑप्शन सही भैया सी होगा, तो सी ऑप्शन सही है थर्ड नंबर का। चलिए फोर्थ में चलते हैं। फोर्थ में बोलता है कि the slope of the demand curve of inferior goods. Inferior goods मतलब घटिया वस्तु, और घटिया वस्तु का जो डिमांड कर्व होता है उसका स्लोप कैसा होता है, घटिया वस्तु का जो डिमांड कर्व होता है उसका स्लोप कैसा होता है, तो उसका स्लोप नेगेटिव होता है, इसका बी सही है। घटिया वस्तु का डिमांड कर्व का स्लोप क्या होता है, नेगेटिव होता है, इसका बी सही है। पांचवा नंबर देखते हैं। पांचवा नंबर में लिखा है inferior goods, the demand of the the demand for which type of commodity decreases due to increases in the income of consumer. बोलता है कि अगर कंज्यूमर उपभोक्ता की आय बढ़ जाती है तो किस तरह की वस्तु की मांग घट जाती है, तो इंफीरियर गुड्स, गिफेन गुड्स, घटिया वस्तु का मांग कम हो जाएगा, क्योंकि उपभोक्ता अगर कमाएगा ज़्यादा तो फिर लग्जरी गुड्स ज़्यादा खरीदेगा, लाइफ सेविंग गुड्स ज़्यादा खरीदेगा, कंफर्टेबल गुड्स ज़्यादा खरीदेगा, लेकिन घटिया सामान नहीं खरीदेगा वो, तो घटिया सामान का डिमांड क्या होगा, घट जाएगा। तो इसका भी ऑप्शन होगा डी, फाइव नंबर का ऑप्शन डी। सिक्स में पूछ रहा है which of the following is a combination of competitive item. इसमें से कौन है जो एक दूसरे का कॉम्पिटिटिव आइटम है, जिसको एक दूसरे से कंपटीशन जिसका होता है। तो भैया कार और पेट्रोल का कंपटीशन थोड़ी होता है, ये दोनों क्या है, ये एक दूसरे का सब्स्टिट्यूट नहीं है, लेकिन कॉम्प्लीमेंट्री है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करता है। कार बिकेगा तो पेट्रोल बिकेगा, है ना। पेन और इंक भी कॉम्पिटिटिव नहीं, कॉम्पिटिटिव है देखिए ब्लैंकेट और क्विल्ट्स, जिसको हम लोग बोलते हैं कंबल और रजाई, ये दूसरे का कंपटीटर है। या तो कोई आदमी कंबल खरीदता है या तो कोई आदमी रजाई खरीदता है, तो इसका भी ऑप्शन क्या होगा, डी ऑप्शन होगा। इसका भी ऑप्शन क्या होगा, डी। सेवन नंबर बोला है कि कौन सा ऐसा कर्व है जो यू शेप का होता है, कौन सा ऐसा कर्व है जो यू शेप का होता है। तो याद रखिएगा एवरेज, कौन सा ऐसा कर्व है जो यू शेप का होता है, तो यू शेप का होने वाला एवरेज प्रोडक्ट का जो कर्व है ना, एवरेज प्रोडक्ट का जो कर्व है, एपी कर्व जो होता है वो यू शेप का होता है। एपी का एवरेज नहीं, मार्जिनल कॉस्ट जो है यू शेप का होता है, ऐसे जाता है, एवरेज ही होता है, ठीक है। एवरेज इस रफ्तार में घटता है तो एवरेज प्रोडक्ट का कॉस्ट जो है यू शेप का होता है, मार्जिनल कॉस्ट यू शेप का नहीं होता है। मार्जिनल कॉस्ट बहुत तेज़ी से घटता है और बहुत तेज़ी से बढ़ता है, तो you type का नहीं बनता, you type का ये होता है, जितना तेजी मतलब जिस रफ्तार में घटता है उसी रफ्तार में बढ़ता है, तो मार्जिनल प्रोडक्ट इसका सही आंसर होगा।
विच बोलता है कि by what ratio will be the production increases by increasing the factors by 3 times in the production function of increasing return to scale. बोलता है कि अगर आपका पैमाने के प्रतिफल पैमाने के वृद्धिमान प्रतिफल यानी इंक्रीजिंग रिटर्न के उत्पादन फलन में साधनों का 3 गुना अगर बढ़ जाए तो ऐसी स्थिति में उत्पादन में किस अनुपात में वृद्धि होगी? तो जब उत्पादन फलन 3 गुना बढ़ेगा तो उत्पादन में भी 3 गुने में अनुपात में वृद्धि होगी। तो इसका ऑप्शन भी डी होगा, 3 गुना अनुपात में वृद्धि होगी, तो ऑप्शन क्या है, डी है। When marginal cost is higher than average cost, कब ऐसा होता है? जब मार्जिनल कॉस्ट जो है वह एवरेज कॉस्ट से क्या होता है, हायर हो जाता है। तो वैसे केस में क्या होता है, तो वैसे केस में एवरेज कॉस्ट इंक्रीज करता है। वैसे कॉस्ट केस में एवरेज कॉस्ट क्या करता है, इंक्रीज करता है। तो इसका ऑप्शन हो गया सी। 9 का ऑप्शन क्या हो गया, सी। 10 नंबर में हम लोग चलते हैं। 10 नंबर में बोलता है क्या है, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई निकालना है। तो इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई क्या होगा, अगर इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई बराबर क्या बताए थे, percentage in supply by percentage in price. तो बोलता है परसेंटेज इन सप्लाई 5% और परसेंटेज इन प्राइस भी 5%। तो ऐसे में तो हमारा इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई 1 हो जाएगा। 1 मतलब यूनिक इलास्टिक, 1 मतलब यूनिट इलास्टिक, इलास्टिक होगा। तो इसका ऑप्शन होगा बी, 10 का होगा बी, यूनिट इलास्टिक। ये सब बहुत इजी क्वेश्चन था, टफ क्वेश्चन नहीं, थोड़ा थोड़ा कोई कोई क्वेश्चन टफ दिया, बाकी इसे आसान दिया। आगे लिखा है if the unit tax is levied by the government on the production of the commodity. बोलता है कि अगर किसी वस्तु के उत्पादन पर सरकार यूनिट टैक्स लेवी करती है तो सप्लाई ऑफ गुड्स क्या होगा, उससे सप्लाई ऑफ गुड्स पर क्या असर पड़ेगा, तो उससे सप्लाई ऑफ गुड्स क्या करेगा, डिक्रीज कर जाएगा। सप्लाई ऑफ गुड्स क्या करेगा, डिक्रीज कर जाएगा। तो 11 का ए मारिए, सप्लाई ऑफ गुड्स डिक्रीज कर जाएगा तो 11 का ए मारना है। 12 नंबर में क्या लिखा है, when the supply of goods, when the supply curve of a firm is of parallel to the price axis, the supply relative to the price is. बोलता है कि अगर आपका जो supply of the supply curve जो है किसी फर्म का पैरेलल है, प्राइस एक्सिस के पैरेलल है, तो the supply relative to the किस तरह का उसको बोलते हैं, तो इन इलास्टिक होता है। याद कीजिएगा सप्लाई में पैरेलल कैसे होता है, इन इलास्टिक जो होता है ना, इन इलास्टिक सप्लाई में या इन इलास्टिक डिमांड में पैरेलल होता है प्राइस का। पैरेलल किसका होता है, प्राइस का, याद रखना। तो 12 का डी होगा। तेरह में, तेरह में लिखा है कि अन्य बातें समान रही, if other things remain same, तो साधनों की कीमत के बढ़ने से संतुलन कीमत पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अगर सारी बातें समान रहेगी तो साधन का कीमत अगर बढ़ेगा तो संतुलन की कीमत में क्या असर पड़ेगा, तो संतुलन का कीमत भी क्या होगा, बढ़ेगा। तो इसका ऑप्शन होगा ए, संतुलन का कीमत भी क्या होगा, बढ़ेगा।
चौदह नंबर, चौदह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if the case of free entry and exit of the firm in the market, अगर कोई किसी बाजार में, अ, किसी फर्म को आसानी से इंटर और एग्जिट करने दिया जाता है, then the market price is equal to, तो वैसे में मार्केट प्राइस किसके बराबर होता है, तो मिनिमम एवरेज कॉस्ट के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, मिनिमम एवरेज कॉस्ट के बराबर इसका मार्केट प्राइस होता है। तो मिनिमम एवरेज कॉस्ट इसका बी होगा, चौदह नंबर का बी है। पंद्रह नंबर में लिखा है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन में लिखा है, who among the following is a micro macro economics agent. Macro economics agent कौन होती है, ए, ए मतलब एक होता है ना, एक कंज्यूमर माइक्रो के अंदर आएगा, एक माइक्रो के अंदर, ए भी माइक्रो के अंदर, बैंक हमारा मैक्रो के अंदर पढ़ना होता है, बाकी ये तीनों चीज़ आप माइक्रो के अंदर पढ़े थे, बैंक हमारा मैक्रो के अंदर, तो पंद्रह का डी हो जाएगा। सोलह, which of the following books is authorise या authored by J M Keynes. J M Keynes कौन सा बुक लिखे, तो जे एम केन्स जानते हैं कि प्रिंसिपल फादर है, जनरल थ्योरी एम्प्लॉयमेंट के फादर हैं, तो जनरल थ्योरी एम्प्लॉयमेंट लिखे हुए हैं, ठीक है। Principle of economics professor Marshall लिखे थे और wealth of nation Adam Smith लिखे थे, तो इसका डी ऑप्शन होगा, सोलह नंबर का डी सही जवाब है। सत्रह नंबर में विच ऑफ द फॉलोइंग, सत्रह नंबर क्वेश्चन है, which of the following variables is related to a certain point of time. कौन इसमें वेरिएबल है जो सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम से रिलेटेड है, यानी एक निश्चित समय तक वो रहता है, तो स्टॉक, स्टॉक जो है वो सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम तक है, और फ्लो तो आगे पीछे होता रहता है ना, आज ही सुबह सुबह बताए थे कि ये certain point of time time तक रहता है, यानी एक जगह पे स्थिर रहता है, तो स्टॉक जो है स्थिर रहता है, फ्लो जो है वो आता जाता रहता है, तो इसका ऑप्शन होगा C. Which method of calculating GDP includes the monetary value of the final goods. कौन सा ऐसा मेथड है जीडीपी के कैलकुलेशन में जो मॉनेटरी वैल्यू को मेजर करता है फाइनल गुड्स के, फाइनल गुड्स के मॉनेटरी वैल्यू को मेजर करने वाला मेथड कौन सा है, तो एक्सपेंडिचर मेथड है जो मॉनेटरी वैल्यू के फाइनल गुड्स को मेजर करता है। आज ही सुबह सुबह बता चुके हैं हम लोग। जीडीपी के कैलकुलेशन के लिए सबसे बेस्ट, मतलब जो जीडीपी के कैलकुलेशन के लिए फोन फाइनल गुड्स का मॉनेटरी वैल्यू को मेजर करता है वो है एक्सपेंडिचर मेथड। कौन सा मेथड है, एक्सपेंडिचर मेथड। तो ये अठारह नंबर का सी नंबर हो जाएगा, अठारह का सी हो जाएगा। उन्नीस का which of the following is a defect of barter system. इसमें से बार्टर सिस्टम की कौन कमजोरी है, सुबह सुबह बता चुके हैं बार्टर सिस्टम का कौन कमजोरी है। तो पहला देखिए इंग्लिश हिंदी में पढ़ देते हैं, मूल्य का संचय कमजोरी है, आवश्यकता का दोहरा सहयोग कमजोरी है, मूल्य का मापन कमजोरी है, तो इनमें से सभी, तो इसका आंसर होगा डी। इसका आंसर क्या होगा, डी। कितना नंबर क्वेश्चन था, उन्नीस का डी है, उन्नीस का डी। बीस number, which one of the following is not a function of, of commercial bank. इसमें से कॉमर्शियल बैंक का कौन फंक्शन नहीं है, तो कॉमर्शियल बैंक का फंक्शन कौन सा नहीं है? क्रेडिट इशू करना, accepting deposit in a saving bank account. देखिए क्रेडिट इशू करता है, लोन देता है, लोगों का जमा स्वीकार करता है, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट खोलता है, लेकिन सरकार का बैंक थोड़ी है कॉमर्शियल बैंक। कॉमर्शियल बैंक सरकार का बैंक नहीं है, कॉमर्शियल बैंक सरकार का बैंक नहीं है, तो इसीलिए 20 का आंसर होगा सी। 20 का आंसर कितना होगा? सी। 21 में चलते हैं, 21 का आंसर क्या होगा? 21 का आंसर क्या लिखा है? If, if the central bank increases the liquidity ratio, आज ही पता है स्टैट्यूटरी लिक्विड मतलब होता है एस एल आर, आज ही बताए थे एस एल आर, और इसी को हम लोग बोलते थे एल एल आर, ठीक है, लीगल रिजर्व रेशियो भी बोलते हैं। Then lending capacity of commercial bank बोलता है कि जब सेंट्रल बैंक यानी आरबीआई जो है एस एल आर को बढ़ा देता है तो कॉमर्शियल बैंक का लेंडिंग कैपेसिटी यानी लोन देने की कैपेसिटी क्या होगी? तो भैया अगर कोई भी चीज़ अगर सेंट्रल बैंक बढ़ा देता है तो ऐसे केस में कॉमर्शियल बैंक का लेंडिंग कैपेसिटी क्या होगा? कम हो जाएगा। चाहे सी आर आर भी बढ़ा देता ना, ये यहाँ पे अगर सी आर आर भी लिखता है, सी आर आर बढ़ा दे या एस एल आर बढ़ा दे, दोनों में कोई भी बढ़ा देगा तो उसकी लेंडिंग कैपेसिटी क्यों क-, क्या होगी? घट जाएगी। क्यों? क्योंकि अगर इन दोनों में बताया था ना कि 5% मान लीजिए पैसा रखना पड़ता है आरबीआई के पास, तो आरबीआई 5% पैसे, पैसा ले लिया, एस एल आर में फिर 5% पैसा ले लिया, तो अगर ये दोनों में 10% पैसा इधर ही फंस गया बैंक का, तो बाकी पैसा बैंक 90% बचा, तो बैंक 90% है ना लोन देगा, तो ऐसे में लोन देने की कैपेसिटी बैंक की क्या होगी? घट जाएगी। तो इसका आंसर 21 नंबर का होगा बी, 21 का होगा बी। आगे लिखा है which demand for money decreases due to increase in the interest rate. इसमें से कौन ऐसा डिमांड है मनी का जो घट जाएगा अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो? तो इंटरेस्ट रेट के बढ़ने से स्पेकुलेटिव मनी, स्पेकुलेटिव डिमांड जो होता है वो घट जाएगा। तो 22 नंबर का डी होगा, 22 नंबर का क्या होगा? डी। ब्याज दर बढ़ने से स्पेकुलेटिव जो है वो घट जाएगा। 23 नंबर है marginal propensity to consume measure the slope of which function. इसमें से किस फंक्शन के स्लोप को मेजर करता है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम? तो marginal propensity to consume measure करता है कंजम्पशन फंक्शन को। मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम आज ही पढ़ाए थे, किसके अंदर आता है? कंजम्पशन फंक्शन के अंदर आता है। और मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव आता था, जो मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव था वो इन्वेस्टमेंट फंक्शन के अंदर आता था, तो कंजम्पशन फंक्शन के अंदर आता है। तो इसका आंसर क्या था? बी था, सॉरी सी था, इसका आंसर था सी ना जी, डी है, इसका आंसर डी था। तो इसका आंसर डी। 24 में देखिए मल्टीप्लायर दिया है, इसका वैल्यू निकालिए कैसे आएगा। आज सुबह सुबह ये क्वेश्चन पढ़ाए थे। <clears throat> मल्टीप्लायर दिया यानी के बराबर दिया है, के को मल्टीप्लायर बोलते हैं, 4 दिया है और एमपीसी पूछ रहा है, तो एमपीसी कैसे निकलेगा? तो के का फॉर्मूला लगाइए ना, के बराबर आज ही बताया था one by M P एस दिया, एम पी एस दिया, तो बताइए के बराबर चार है बटा one by M P S, तो यहाँ पे अगर क्रॉस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, फोर एम पी एस, तो फोर एम पी एस बराबर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, इसलिए एम पी एस बराबर क्या होगा, वन बाई फोर हो जाएगा। और वन बाई फोर को आप क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट टू फाइव लिख सकते हैं, तो इसका जीरो पॉइंट टू फाइव सही ना जवाब होगा, zero point two five A number में है, इसका ए नंबर होगा, चौबीस का ए। पच्चीस नंबर में चलते हैं, पच्चीस नंबर में लिखा है how does an increases, how does an increases, how does an increases in the marginal propensity, in the marginal propensity to consume affect aggregate demand. बोलता है कि मार्जिनल प्रोपेंसिटी जो है उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति में वृद्धि समग्र मांग को किस प्रकार प्रभावित करेगी, तो समग्र मांग को प्रभावित करेगी कि इसका एग्रीगेट डिमांड जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, एग्रीगेट डिमांड उसके कारण क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा, तो इसका बी ऑप्शन सही है, पच्चीस का बी। छब्बीस में चलते हैं, which of the following is a source of revenue income of the government. इसमें से कौन है जो गवर्नमेंट का दो तरह का इनकम बताया था आज बजट में, एक रिवेन्यू बताए थे, कैपिटल बताए थे, तो रिवेन्यू इनकम इसमें कौन है, तो डिसइन्वेस्टमेंट कैपिटल इनकम है, बाहर से विदेश से लोन लेंगे कैपिटल इनकम है, घर से भी लोन लेंगे कैपिटल इनकम है, डिविडेंड जो है हमारा रिवेन्यू इनकम है, तो इसका डी होगा। छब्बीस का क्या होगा, डी हो जाएगा, छब्बीस का डी हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन ये सब बता दिया गया था सुबह सुबह ही, ये भी क्वेश्चन बता दिया गया। देखिए कि विच बोलता है in which type of budget, किस बजट में खर्चा ज़्यादा होता है और सरकार का और इनकम कम होता है। कौन ऐसा, ऐसा बजट है जहाँ पे खर्चा सरकार का ज़्यादा होता है और इनकम कम होता है, तो उसको घाटे का बजट बोलते हैं ना, डेफिसिट बजट। घाटे के बजट में सरकार का खर्चा कम होगा, ज़्यादा होगा और इनकम क्या होगा, कम होगा, तो सत्ताईस का बी ऑप्शन होगा, सत्ताईस का क्या होगा, बी। अट्ठाईस नंबर में बोला है which of the following products has been excluded from GST in India. Bharat में जीएसटी से बाहर कौन है, कितना बार बता चुके हैं, जीएसटी से बाहर कौन है, पेट्रोलियम जीएसटी से बाहर है भारत में, भारत में पेट्रोलियम जो है जीएसटी से बाहर है, तो अट्ठाईस का डी मारिए। उनतीस नंबर सेकेंड लास्ट क्वेश्चन की तरफ बोलते हैं what are the impact of lump sum tax impose by the government. होता है what are the impact of lump sum tax impose by the government on the equilibrium income in the economy. बोलता है कि अगर ऐसा होता है अर्थव्यवस्था में, हिंदी में पढ़ लेते हैं हम लोग, सरकार के द्वारा एकमुश्त कर लगाने से अर्थव्यवस्था में संतुलन आय पर क्या प्रभाव पड़ेगा। यानी एक बार में अगर सरकार टैक्स ले लेती है तो संतुलन आय में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, तो याद रखना इसका प्रभाव पड़ेगा equilibrium income will be unchange, यानी कोई प्रभाव, अगर एक बार में टैक्स ले लेंगे तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा अर्थव्यवस्था में, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा अर्थव्यवस्था में। एक बार टैक्स लेने से कोई असर नहीं पड़ता, आप एक बार ले लो या धीरे धीरे करके ले लो। जैसे भारत में इनकम टैक्स एक बार लिया जाता है और इनडायरेक्ट टैक्स जीएसटी वगैरह बार बार लिया जाता है, तो उससे कोई अंतर नहीं पड़ता, एक बार में लीजिए या बार बार लीजिए, देना तो उतना ही है हमको। और लास्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर क्वेश्चन जो है, one of the reasons for the flow of foreign exchange in India, Bharat में विदेश का पैसा भारत में आता है उसके क्या कारण है? तो भैया विदेश से हमको गिफ्ट भी मिल सकता है तब भी विदेश का पैसा आ सकता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी होगा तभी विदेश का पैसा आएगा, एक्सपोर्ट हम करेंगे, सामान माल बेचेंगे तो भी पैसा आएगा, तो इसका मतलब ऑल ऑफ दिस, तो थर्टी का डी होगा, थर्टी का क्या होगा, डी होगा, याद रखना थर्टी नंबर का डी। मैं फिर से एक बार रिपीट कर दूं आप लोगों को, इस आंसर को मिलाइए और अपना मार्क्स बताइए कमेंट सेक्शन में कि कितना आ रहा है। साथ ही साथ कल से, चूँकि आज आप रेस्ट कर लो, कल से आप लोगों को Telegram channel commerce world Hazaribagh का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप उसमें जुड़ जाएगा। मैं टाइमिंग वहीं पे लिख, लिख, लिख दूंगा मैसेज करके कि कितने बजे मैं लाइव आ रहा हूं, क्योंकि दिन में दो बार मैं लाइव आऊँगा, एक तो रात में सात बजे से कंफर्म है और एक सुबह में अगर समय मिलेगा तो सुबह भी लाइव आके कंटिन्यूअस लगातार लाइव लूँगा ताकि आपका अकाउंट्स ठीक हो सके। क्योंकि जिस तरह से Economics में चूंकि थ्योरी था तो आप लिख लिए, वहाँ प्योर न्यूमेरिकल डालेगा आप उलझ जाएंगे। क्वेश्चन का स्टैंडर्ड देख के लग रहा है कि क्वेश्चन ठीक है पूछा जा रहा है, तो आपको उसके अनुसार से अपनी तैयारी को बहुत स्ट्रांग बनाना है। तो सोलह तारीख के लिए तैयारी करने के लिए कमर कस लीजिए। हर टॉपिक को हम लोग टच करेंगे, हर चैप्टर वाइज हम लोग टच करेंगे, हर फॉर्मूला को टच करेंगे। तो थोड़ा आप भी घर में पढ़ेंगे, सिर्फ ये सोचेंगे कि एक दिन टीचर बता दे और हम जाके लिख दें, पॉसिबल नहीं है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, बुक पढ़िए, किसी का गैस क्वेश्चन मत पढ़िए। आप जब भी गैस क्वेश्चन पढ़ रहे होंगे तो उलझे होंगे, जो भी बच्चा गैस क्वेश्चन पढ़ा होगा उलझा होगा, और जो पूरा बुक पढ़ा है वो आराम से लिखा होगा। इस बात को ध्यान रखना है, गैस क्वेश्चन कभी काम नहीं करेगा, क्वेश्चन का पैटर्न बदलेगा, सारा गैस क्वेश्चन जो है खत्म हो जाएगा। क्योंकि गैस क्वेश्चन क्या होता है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के आधार पर होता है। अब पिछले साल आसान क्वेश्चन पूछा था, इस साल क्वेश्चन का स्टैंडर्ड बदल दिया, आप उड़ जाएंगे। इसलिए आप अपने बुक को पकड़ के पढ़िए और हम लोग लगातार एक एक दो दो घंटे का लाइव सेशन लेकर हर टॉपिक को कंप्लीट करते जाएंगे, हर टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन को करते चले जाएंगे, एमसीक्यू भी करेंगे और सब्जेक्टिव भी करेंगे। तो आप जुड़े रहिए COMMERCE WORLD HAZARIBAGH के साथ और मज़े से तैयारी करते रहिए। Thank you.